नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का ASL परिवार के इस लेटेस्ट वीडियो में। और लास्ट क्लास में हम आपका द्वि द्विघात समीकरण की प्रश्नावली 4.3 के कुछ सवाल को सॉल्व कर रहे थे। उसमें से करीब चार या पांच क्वेश्चन हमारे पेंडिंग हैं, हम पहले उनको सॉल्व करते हैं, फिर अपना नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, एक बार क्वेश्चन को पढ़ो। एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि वह चाल 5 किलोमीटर प्रति आवर अधिक होती तो वह उसी यात्रा में एक घंटा कम समय लेती। रेलगाड़ी की चाल हमको बतानी है। तो क्या दिया गया हमको, एक तो हमारे पास दूरी पहले से अवेलेबल है, जो दूरी है आपकी वो है 360 किलोमीटर। रेलगाड़ी की चाल हमको निकालनी है, तो माना चाल है आपकी x kilometre प्रति घंटा। अब उसने यह बोला है कि जब वो x की स्पीड से 360 किलोमीटर की दूरी चलती है तो कोई एक नियत समय आपका लेगी। अगर वह अपनी चाल को 5 किलोमीटर से बढ़ा दे, मतलब x की जगह उसकी चाल अगर x plus पाँच हो जाए, तो 360 किलोमीटर की दूरी तय करने में जो भी नियत समय उसने पिछली बार लिया था उससे वो एक घंटे कम का समय लेगी। तो पहले तो समय निकालो। अगर रेलगाड़ी की चाल x kilometre प्रति घंटा है तो वो 360 बटा x घंटे का समय लेगी। अब यदि रेलगाड़ी की चाल को 5 किलोमीटर बढ़ा दिया जाए, यदि रेलगाड़ी की चाल को 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाए तो नियत दूरी तय करने में लगा समय, कितना समय लगेगा उसको, वो लगेगा 360 बटा x plus पाँच घंटे। ठीक है, दूरी हमारे पास 360 किलोमीटर दे रखी है, माना प्रारंभ में रेलगाड़ी की चाल x किलोमीटर प्रति घंटा है, तो 360 किलोमीटर की दूरी चलने में उसको 360 बटा एक्स घंटे का समय लगेगा। यदि उसकी चाल x की जगह x प्लस पाँच होती तब वह इतना समय इस दूरी को तय करने में लेती। और क्वेश्चन क्या बोलता है आपका कि अगर चाल को पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाएगा तो पहले वाले समय से एक घंटे कम का समय हमें लगेगा। मतलब पहले वाले समय से एक घंटे कम का समय हमें लगेगा। मतलब क्या हुआ, 360 बटा एक्स में से अगर मैं 360 बटा एक्स प्लस पाँच को माइनस कर दूं तो मुझे एक मिलेगा। करेक्ट। पहले वाले समय से स्पीड बढ़ाने के बाद जो समय लगेगा वो एक घंटे कम होगा। ये हमारी एक द्विघात समीकरण आ गई है। इसको सॉल्व करो। 360 को मैंने कॉमन लिया, अंदर क्या बचा मेरे पास, एक बटा एक्स माइनस एक बटा एक्स प्लस पाँच, और यहाँ पर आपका एक आ गया। आगे सॉल्व करो, 360 एक्स प्लस पाँच मैंने लघुत्तम लिया, यहाँ पर मुझे मिलेगा एक्स प्लस पाँच माइनस का x equals to one, x से एक्स आपका कैंसिल आउट हो गया, 360 गुणा पाँच बटा एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स इक्वल्स टू वन। आगे मुझे क्या मिलेगा, आगे मुझे मिलेगा 360 गुणा पाँच बराबर बराबर हो गया आपका एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स। इसको और सॉल्व करो, ये आपका एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स आ गया, माइनस में इसको इधर ले आया मैं, गुणा करो, ये जीरो छः पंजे तीस, हासिल लगी तीन, पंद्रह और तीन अट्ठारह बराबर जीरो। ये आपकी द्विघात समीकरण आपको मिल गई है। इस समीकरण का हल हमको निकालना है। फॉर्मूला रखो आपका, x का मान होता है x बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल b square minus four a c बटा दो ए। वैल्यू पुट करो, b की जगह माइनस का पाँच आ गया, प्लस माइनस बी स्क्वायर मतलब पच्चीस हो गया आपका, माइनस चार, ए सी का मान कितना है माइनस का अट्ठारह सौ बटा दो आ गया आपके पास में। इसको भी सॉल्व करो, माइनस पाँच प्लस माइनस पच्चीस, अट्ठारह चौकू बहत्तर।
करेक्ट। तो x का मान क्या निकलेगा, x बराबर माइनस पाँच प्लस माइनस वर्गमूल बहत्तर पच्चीस बटा दो, और इसका मान कितना लेगा निकलेगा, आठ नब्बे बहत्तर मतलब पिचासी। इसका जब वर्गमूल निकालोगे आप बहत्तर पच्चीस का तो पिचासी मिलेगा आपको। तो x का मान एक तो आपको मिला माइनस का पाँच प्लस का पिचासी बटा दो, या x बराबर मिलेगा माइनस का पाँच माइनस का पिचासी बटा दो। करेक्ट। अगर मैं यहाँ पर भी सॉल्व करने जाऊँ तो आपको मिलेगा अस्सी बटा दो बराबर चालीस किलोमीटर प्रति आवर। और अगर मैं यहाँ पर सॉल्व करने जाऊँ तो मुझे मिलेगा माइनस का पैंतालीस किलोमीटर, और यह संभव नहीं है। संभव क्यों नहीं है? क्योंकि चाल आपकी ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो जो आपका आंसर आएगा, आपका आंसर आएगा चालीस किलोमीटर प्रति आवर। तो रेलगाड़ी की जो प्रारंभ में चाल थी वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे थी। 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से उसने करीब करीब आपका 9 घंटे का टाइम लिया होगा। अगर वो 40 की जगह अपनी चाल को 45 किलोमीटर कर देगी तो वो आध घंटे में वहाँ पर पहुँच जाएगी। एक बार क्वेश्चन देख लो, कोई डाउट हो तो कमेंट करके बताओ। एक बार क्वेश्चन देख लो, कोई डाउट हो तो कमेंट करके बताओ। इसको आगे इस तरह से हमने सॉल्व किया है। क्वेश्चन नंबर नौ पढ़ो आपका। क्वेश्चन नंबर नौ हमारा बोलता है, दो पानी के नल एक साथ एक हौज को नौ सही तीन बटे आठ घंटे में भर सकते हैं। बड़े व्यास वाला नल हौज को भरने में कम व्यास वाले नल से दस घंटे कम समय लेता है। ठीक है, प्रत्येक द्वारा अलग से हौज को भरने में समय ज्ञात कीजिए। क्या बोला गया है हमसे? हमसे यह बोला गया है कि एक आपके पास हौज है जिसको, जिसके अंदर दो नल लगे हुए हैं। एक नल का व्यास बड़ा है, एक नल का छोटा है, मतलब एक नल से ज़्यादा पानी आता है, एक नल से कम पानी आता है। अगर दोनों नल को हम एक साथ चला देते हैं तो आपका जो ये नंबर दिया हुआ है नौ सही तीन बटे आठ घंटे में वो भर जाता है, मतलब नौ घंटे बहत्तर पिचहत्तर बटे आठ, पिचहत्तर बटे आठ घंटे में वो हौज आपका भर जाता है यदि दोनों नल हमने एक साथ चला दिए हों तो। ठीक है, और जो नल बड़े व्यास वाला है, मतलब जो ज़्यादा पानी जिसमें से निकलता है, वो कम व्यास वाले नल से दस घंटे कम का समय लेता है यदि दोनों नलों को अलग अलग चलाया जाए और एक नल से ही पूरे हौज को हमारा भरा जाए। अब देखो क्या करता हूँ मैं, सबसे पहले ये मानता हूँ कि जो नल है अलग अलग वो कितने घंटे में इस हौज को भर सकते हैं। माना बड़े व्यास वाले माना बड़े व्यास वाले नल से हौज को भरने में लगा समय कितना है आपके पास? बड़े व्यास वाले नल से हौज को भरने में समय अगर लगा हुआ आपका, अगर मैं x मान लूं या x प्लस दस मान लूं इसको, तो छोटे व्यास वाले छोटे व्यास वाले नल से हौज को भरने में लगा समय कितना होगा आपका? X प्लस दस घंटे आपका होगा। करेक्ट। ये हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो बड़े व्यास वाला नल है वो छोटे व्यास वाले नल से दस घंटे कम का समय लेता है। तो मैंने बड़े व्यास वाले को अगर x मान लिया तो छोटे व्यास वाला x प्लस दस घंटे में नल पूरे के पूरे हौज को भर देगा। अब देखो, अब अगर मानो मैं एक काम करता हूं कि मैं दोनों नल को एक एक घंटे के लिए चलाता हूं। अब अगर मैं एक काम करता हूं कि मैं दोनों नल को एक एक घंटे के लिए चलाता हूं तो क्या होगा? उससे पहले ये भी लिख लो आप, दोनों नल को एक साथ चलाने में, एक साथ चलाने पर हौज को भरने में लगा समय कितना है आपका? आठ नब्बे बहत्तर पचहत्तर बटे आठ घंटे। ठीक है। अब मानो यदि मैं इस वाले नल को एक घंटे चलाता हूं, बड़े व्यास वाले नल को एक घंटे चलाता हूं, तो वह उस टैंक का एक बटा एक्स हिस्सा भर देगा। समझ पाए नहीं समझ पाए? अगर मैं बड़े व्यास वाले नल को एक घंटे के लिए चला देता हूं तो उस पूरे टैंक का वो एक बटा एक्स हिस्सा भर देगा। क्यों? क्योंकि एक्स घंटे में वो पूरे के पूरे हौज को भर रहा है। एक्स घंटे में वो पूरे के पूरे हौज को भर रहा है, तो एक घंटे में वो एक बटा एक्स हिस्सा भर देगा। ठीक है। तो एक घंटे के लिए मैंने ये वाला नल चलाया तो एक बटा एक्स हिस्सा भर गया। एक घंटे के लिए मैंने छोटा वाला नल भी चलाया तो ये क्या करेगा, ये भी एक बटा एक्स प्लस दसवां हिस्सा आपका भर देगा।
करेक्ट। एक घंटे के लिए अगर मैं दोनों नल को एक साथ में चलाता हूं तो ये वाला बड़े वाला एक बटा एक्स हिस्सा भर देगा, छोटे वाला एक बटा एक्स प्लस दस हिस्सा भर देगा, और ये दोनों मिलके आपका कितना भर देंगे, आठ बटे पिचहत्तरवां हिस्सा उस हौज का भर देंगे। क्यों हुआ? क्योंकि पिचहत्तर बटे आठ घंटे में, पिचहत्तर बटे आठ घंटे में वो पूरा हौज फिल हो रहा था। पिचहत्तर बटे आठ घंटे में पूरा का पूरा टैंक आपका भर रहा है, तो एक घंटे में कितना बढ़ेगा, आठ बटे पिचहत्तर भाग बढ़ जाएगा। करेक्ट। एक घंटे अगर मैंने दोनों नल को चलाया तो बड़े व्यास वाला एक बटा एक्स हिस्सा भर देगा, छोटे व्यास वाला एक बटा एक्स प्लस दस हिस्सा भर देगा, ये दोनों मिलके आठ बटे पचहत्तर हिस्से को टैंक को भर देंगे। अब इसको सॉल्व कीजिए। अगर मैं लघुत्तम लेता हूँ एक्स एक्स प्लस दस, तो मुझे क्या मिलेगा, एक्स प्लस दस प्लस एक्स बराबर आठ बटा पिचहत्तर। आगे सॉल्व करो, इधर क्या मिला मुझे, यहाँ मिला मुझे टू एक्स प्लस दस और नीचे मिलेगा एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स बराबर आठ बटे पिचहत्तर। इसको भी सॉल्व करो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो तो क्या मिलेगा, आठ एक्स स्क्वायर प्लस अस्सी एक्स बराबर पिचहत्तर को गुणा करो, पिचहत्तर गुणा दो एक सौ पचास एक्स प्लस सात सौ पचास। ये समीकरण मुझे मिल गई है। क्या है समीकरण, आठ एक्स स्क्वायर प्लस अस्सी एक्स, आठ एक्स स्क्वायर प्लस अस्सी एक्स इक्वल्स टू एक सौ पचास प्लस सात सौ पचहत्तर, एक सौ पचास एक्स प्लस सात सौ पचास, यही था। आठ एक्स स्क्वायर प्लस अस्सी एक्स बराबर एक सौ पचास एक्स प्लस सात सौ पचास। आगे सॉल्व करो, आठ एक्स स्क्वायर क्या था मेरा, आठ एक्स स्क्वायर अस्सी एक्स, आठ एक्स स्क्वायर प्लस अस्सी एक्स माइनस का एक सौ पचास एक्स माइनस का सात सौ पचास इक्वल्स टू जीरो। आगे हमने सॉल्व किया, आठ एक्स स्क्वायर माइनस का सत्तर एक्स माइनस का सात सौ पचास इक्वल्स टू जीरो। दो से भाग भी दे दो, कितना मिलेगा, चार एक्स स्क्वायर प्लस पैंतीस एक्स माइनस कितनी बार गया ये, तीन सौ पचहत्तर बार इक्वल्स टू जीरो। करेक्ट। दो से भाग दिया, तीन बार गया, सात चौदह। ये द्विघात समीकरण हमको मिल गई है। इस द्विघात समीकरण के हल हमको अब निकालने हैं। हल कैसे निकालेंगे?
हमारे पास फॉर्मूला होता है x बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल b square minus four a c बटा दो ए। मान रखो, माइनस का बी मतलब प्लस का पैंतीस हो जाएगा, प्लस माइनस बी स्क्वायर मतलब पैंतीस का स्क्वायर माइनस फोर ए सी मतलब गुणा चार गुणा माइनस का तीन सौ पिचहत्तर बटा आठ। क्या आएगा आगे सॉल्व करो, ये आपके पास आ गया है पैंतीस प्लस माइनस वर्गमूल, ये आपका हो गया बारह पच्चीस, ये आपका हो गया प्लस का तीन सौ पचहत्तर गुणा सोलह बटे आठ। तीन सौ पचहत्तर को अगर मैं सोलह से गुणा करता हूँ तो छः पंजे तीन, हासिल लगी तीन, छः सत्ते बयालीस और पाँच आपका पैंतालीस, हासिल लगी चार और छः तीन अट्ठारह और ये बाईस हो गया और ये आपका तीन सौ पचहत्तर आ गया। जीरो जीरो हासिल लगी एक, नौ और एक दस, पाँच और एक छः, ये छः हज़ार आ गया आपका। कितना आया? पैंतीस प्लस माइनस बारह सौ पच्चीस प्लस छः हज़ार बटे आठ। पैंतीस प्लस माइनस बहत्तर सौ पच्चीस बटे आठ, मतलब पैंतीस प्लस माइनस ये हो गया आठ नब्बे बहत्तर, पिचासी बटे आठ। तो या तो x का मान कितना निकलेगा, पैंतीस प्लस पिचासी बटे आठ, या x का मान निकलेगा पैंतीस माइनस पिचासी बटे आठ। ये आपका आठ है। आगे सॉल्व करो, ये कितना हो गया आपका नब्बे और एक सौ बीस बटे आठ, या ये आपका हो गया माइनस में, तो ये तो संभव नहीं है। क्या है ये? संभव नहीं है क्योंकि ऋणात्मक मान समय का नहीं निकलेगा। तो आपके पास x का मान कितना आ गया 120 बटे आठ, तो x का मान आपका हो गया एक आठ चालीस पंद्रह। तो x की वैल्यू जो है आपकी पंद्रह निकली है। क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया था कि दोनों अलग अलग कितने टाइम में निकालेंगे, तो एक तो आपका आ, x तो आपका पंद्रह है तो x प्लस दस आपका पच्चीस हो जाएगा। मतलब बड़े व्यास वाला आपका जो नल है वो पंद्रह घंटे में भर देगा और जो छोटा वाला नल है वो पच्चीस घंटे में इस टैंक को फिल कर देगा। लिख दो कहीं पर, बड़े व्यास वाला नल पंद्रह घंटे और छोटे व्यास वाला जो नल है वो आपका 25 घंटे में इसको फिल कर देगा। करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 10 देखो। क्वेश्चन नंबर 10 आपका बोलता है मैसूर और बेंगलोर के बीच के 132 किलोमीटर यात्रा करने में एक एक्सप्रेस रेलगाड़ी सवारी गाड़ी से एक घंटा कम समय लेती है। यदि एक्सप्रेस रेलगाड़ी की औसत चाल सवारी गाड़ी की औसत चाल से 11 किलोमीटर ज़्यादा है। ठीक है, तो हमने क्या माना सबसे पहले कि माना आपकी जो सवारी गाड़ी की चाल है, सवारी रेलगाड़ी की जो चाल है वो है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। करेक्ट। सवारी रेलगाड़ी की चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, तो जो एक्सप्रेस गाड़ी है, जो आपकी एक्सप्रेस रेलगाड़ी है, उसकी चाल कितनी आएगी? वो आएगी आपके पास एक्स प्लस ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा। दूरी कितनी दे रखी है हमको? दूरी हमको पहले से दे रखी है 132 किलोमीटर। सवारी रेलगाड़ी की चाल को हमने x मान लिया है, एक्सप्रेस रेलगाड़ी की चाल उससे 11 ज़्यादा है तो x प्लस ग्यारह हो जाएगी। दूरी आपकी 132 दे रखी है। अब क्वेश्चन हमारा बोलता है कि जितना टाइम सवारी रेलगाड़ी लेती है और जितना टाइम एक्सप्रेस रेलगाड़ी लेती है, सवारी रेलगाड़ी एक्सप्रेस रेलगाड़ी से एक घंटे ज़्यादा का समय लेती है 132 किलोमीटर की दूरी तय करने में। तो सवारी गाड़ी कितना समय लेगी? ये आपके पास आएगा 136 बटा एक्स, ठीक है। और एक्सप्रेस रेलगाड़ी कितना समय लेगी? ये आपके पास में आएगा 132 बटा एक्स प्लस ग्यारह।
एक सौ बत्तीस बटा एक्स और एक सौ बत्तीस बटा एक्स प्लस ग्यारह आवर। यहाँ तक क्लियर? ये हमारा सवारी रेलगाड़ी का समय आ गया, ये हमारा एक्सप्रेस रेलगाड़ी का समय आ गया। क्वेश्चन बोलता है कि सवारी रेलगाड़ी के द्वारा जो समय लगा है वो एक्सप्रेस रेलगाड़ी के लगे लगे समय से एक घंटे ज़्यादा है, तो क्या होगा? 132 बटा एक्स माइनस एक सौ बत्तीस बटा एक्स प्लस ग्यारह, इसका मान आपका एक के बराबर होगा। सवारी रेलगाड़ी द्वारा लगा समय एक्सप्रेस रेलगाड़ी द्वारा लगे समय से एक घंटे आपका ज़्यादा है। सॉल्व करो, 132 को मैंने कॉमन ले लिया और हमने यहाँ पर लघुत्तम ले लिया। क्या बचा आपके पास? X प्लस ग्यारह minus x equals to one आ गया। आगे सॉल्व करो, 132 ऊपर 11 आ गया, नीचे आपका एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स आ गया बराबर वन आ गया। आगे अगर सॉल्व करोगे तो यहाँ मुझे मिलेगा एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स और इधर मिलेगा एक सौ बत्तीस गुना ग्यारह। एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स मेरा इधर चला गया, एक सौ बत्तीस गुना ग्यारह मेरा यहाँ आ गया। आगे सॉल्व करो, एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स माइनस का एक सौ बत्तीस गुना ग्यारह बराबर जीरो। एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स माइनस का दो, तीन दो पाँच, तीन और एक चार और एक। ये एक सौ बत्तीस को मैंने ग्यारह से गुना कर दिया। अब ये हमारे पास द्विघात समीकरण आ गई है। इस द्विघात समीकरण को द्विघात सूत्र के माध्यम से हमको हल करना है। X की वैल्यू क्या होती है? X बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल b square minus four a c बटा दो ए। ठीक है, वैल्यू पुट करो, b का मान माइनस ग्यारह आ गया, प्लस माइनस बी स्क्वायर एक सौ इक्कीस आ गया, माइनस फोर, और ए सी का मान है माइनस का चौदह सौ बावन बटा दो। आगे सॉल्व करो, माइनस का ग्यारह प्लस माइनस वर्गमूल आपका एक सौ इक्कीस, ये प्लस हो गया, चार से गुना करो, चार दूनी आठ, बीस, हासिल लगी दो, सोलह, अठारह, हासिल लगी एक और ये पाँच। करेक्ट। आगे बढ़े, तो आपका मान आएगा माइनस का ग्यारह प्लस माइनस वर्गमूल नौ, ये आपका हो गया दो और ये आपका हो गया नौ और ये आपका हो गया पाँच बटे दो। अब फाइव नाइन टू नाइन किसका वर्गमूल है? फाइव नाइन टू नाइन वर्गमूल हमको निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर आ गया सात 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 सूची उनचास, वन ज़ीरो टू नाइन प्लस का सात किया, ये मेरे पास चौदह आ गया। अब इसको अगर मैं सात से दोनों तरफ गुणा कर दूं, सात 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 उनचास, हासिल लगी चार, सात चौको अट्ठाईस और दो चार बत्तीस, हासिल लगी तीन, सात और तीन दस, तो ये आपका सेवेंटी सेवन का वर्गमूल है। तो x का मान क्या निकलेगा? या तो x का मान निकलेगा आपका माइनस ग्यारह प्लस सेवेंटी सेवन बटा दो, या आपका x का मान निकलेगा माइनस का ग्यारह माइनस का सेवेंटी सेवन बटा दो। यह वाला पोर्शन संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि रेलगाड़ी की जो चाल है वो ऋणात्मक आपकी नहीं हो सकती है। इसको सॉल्व करो, x बराबर छियासठ बटा दो मतलब थर्टी थ्री किलोमीटर प्रति thirty three kilometre thirty three kilometre प्रति आवर। ये किसका हो गया आपका? ये आपका सवारी, इसका सवारी गाड़ी की चाल हो गई। तो एक्सप्रेस गाड़ी की जो चाल है वो आपकी होगी चौवालीस किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, सवारी रेलगाड़ी की चाल आपकी 33 किलोमीटर प्रति घंटा है और एक्सप्रेस रेलगाड़ी की चाल आपकी 44 किलोमीटर प्रति घंटा है। सवाल करने का वही तरीका है, दोनों का समय निकालो अलग अलग, दोनों के समय को माइनस करो, उस माइनस को एक के बराबर कर दो, फिर आपका एक द्विघात समीकरण बनाओ, द्विघात समीकरण को हल करो। इस प्रश्नावली का ये आखिरी क्वेश्चन है, इसको एक बार देखो क्या बोलता है। दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग चार सौ अड़सठ मीटर स्क्वायर है, यदि उनके परिमापों का अंतर 24 मीटर हो तो दोनों वर्गों की भुजा ज्ञात कीजिए। माना वर्गों की भुजाएं X तथा y हैं। ठीक है, एक वर्ग की भुजा x है, एक वर्ग की भुजा y है, उसका परिमाप क्या होगा? पहले वाले का परिमाप चार एक्स होगा और दूसरे वाले का परिमाप क्या होगा? चार वाई हो जाएगा आपका। करेक्ट। माना एक वर्ग की भुजा x है तो परिमाप क्या होता है? चारों भुजाओं का योग। तो पहले वाले वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा? चार एक्स। दूसरे वाले वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा? चार वाई। इन दोनों का जो अंतर है वो आपका चौबीस के बराबर है। मतलब क्या निकला? X माइनस वाई का जो मान है वो छः के बराबर है और आपका y जो है या फिर आपका जो x जो है वो छः प्लस y के बराबर है। ठीक है, तो अगर एक वर्ग की भुजा y है तो दूसरे वाले वर्ग की भुजा छः प्लस y है। समझे नहीं समझे? एक वर्ग की भुजा अगर y है तो दूसरे वाले वर्ग की भुजा क्या है आपकी? छः प्लस y है। अब आगे देखो, आगे क्या बोला गया था? दोनों वर्ग की, दोनों वर्ग के क्षेत्रफलों का योग छह सौ अड़सठ है। मतलब x square plus y square का जो मान है वो चार सौ अड़सठ के बराबर है। अगर मैं यहाँ पर x का मान रख दूँ y प्लस छः का वर्ग और यहाँ पर भी y का वर्ग हो जाए तो आपको ये द्विघात समीकरण मिल जाएगी। क्लियर? ये पहले वाले वर्ग आपका क्या कहते हैं वर्ग का क्षेत्रफल, ये दूसरे वाले वर्ग का क्षेत्रफल, दोनों को जोड़ोगे तो चार सौ अड़सठ के बराबर आएगा। x का मान मैंने यहाँ से उठा के रख दिया। इसको आगे सॉल्व करो, क्या निकलेगा? वाई स्क्वायर प्लस बारह वाई प्लस छत्तीस plus y square equals to four sixty four sixty eight. आगे सॉल्व करो, टू वाई स्क्वायर प्लस बारह वाई और माइनस का जब मैं इधर लेके आऊँगा इसको तो ये दो चला गया, ये तीन चला गया, ये चार आ गया, इक्वल्स टू जीरो। दो से भाग दे दो, y square plus six y minus two one six बराबर जीरो। ये आपकी द्विघात समीकरण बन गई है। क्लियर? यह आपकी एक द्विघात समीकरण बन गई है। अब देखो इसको हमें सॉल्व करना है, तो y का मान क्या निकलेगा? Y बराबर minus b plus minus b square minus four a c बटा टू ए। वैल्यू पुट करो, माइनस बी मतलब माइनस का six plus minus b square मतलब छत्तीस माइनस ये प्लस हो गया फोर इंटू दो सौ सोलह बटे दो। ये आपका मान निकल के आ गया।
Y का मान क्या है? माइनस छः प्लस माइनस छत्तीस प्लस चार गुना दो सौ सोलह बटे दो, यही है माइनस सिक्स प्लस माइनस छत्तीस प्लस चार गुना दो सौ सोलह बटे दो। आगे सॉल्व करो, माइनस छः प्लस माइनस छत्तीस प्लस छः चौको चौबीस, हासिल लगी दो, चार और दो छः और ये आठ बटे दो। आगे सॉल्व करो, माइनस छत्तीस प्लस माइनस वर्गमूल, ये दस हो गया, नौ और एक दस हो गया, ये नौ सौ आ गया, ये आपका दो आ गया। तो y का मान है आपका माइनस का सिक्स प्लस माइनस तीन बटे दो, मतलब y का मान आपका निकलेगा, y का मान आपका निकलेगा, y बराबर आपका आएगा एक तो माइनस का छः प्लस का तीन बटे दो, या आपका y का मान आएगा माइनस का छः माइनस का तीस बटे दो। तो जब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा कितना आया ये चौबीस बटे दो, और यहाँ पर कितना आया, यह वाला पोर्शन संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि दूरी ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो y का मान आपका आ गया है बारह मीटर। ठीक है, एक जो वर्ग है उसकी भुजा आपकी बारह मीटर होगी और x क्या है आपका y प्लस सिक्स के बराबर है, तो x का मान क्या होगा बारह प्लस छः बराबर अट्ठारह मीटर के बराबर होगा। तो जो एक वर्ग है उसकी भुजा बारह मीटर होगी और जो दूसरा वर्ग है उसकी भुजा अट्ठारह मीटर होगी। एक बार चेक कर लो, कोई डाउट है तो बताओ। एक बार क्वेश्चन चेक कर लो, कोई डाउट है तो बताओ। ठीक है, तो इसके साथ आपकी प्रश्नावली 4.3 समाप्त होती है और जो अपना अगला टॉपिक है प्रश्नावली आपका 4.4 है, वो है किसी समीकरण के मूलों की प्रकृति। क्या है अपना वो टॉपिक? मूलों की प्रकृति। इससे मतलब क्या हुआ? इससे मतलब ये हुआ कि अगर एक द्विघात समीकरण आपको दिया हुआ है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, यह एक द्विघात समीकरण आपको दिया हुआ है, तो हम यह जानते हैं कि इस द्विघात समीकरण के हल क्या होंगे। इसके मूल होंगे x बराबर माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल b square minus four a c बटा टू ए होगा।
ठीक है, यही इसके मूल होंगे। अब इस इक्वेशन को अगर आप ध्यान से देखोगे, इस बारे फॉर्मूले को अगर ध्यान से देखोगे तो x की जो प्रकृति है वो पूरा पूरा b square minus four A C पर निर्भर करती है। ये जो x की प्रकृति है वो पूरा के पूरा b square minus four A C पर निर्भर करेगी। B square minus four A C को अपन बोलते हैं विविक्त कर discriminant. B square minus four A C जो है ये आपका होता है डिस्क्रिमिनेंट या विविक्त कर। ठीक है, अब देखो, अब ये कोई कोई ना कोई एक संख्या देगा तो संख्या का मान तीन ही हो सकता है, या तो वो जीरो से बड़ी हो सकती है, या वो जीरो के बराबर हो सकती है, या वो जीरो से कम हो सकती है। तो क्या होगा, एक केस तो आपका बनेगा जब b square minus four A C का जो मान है वो जीरो से बड़ा हो, या तो ये संभव है b square minus four A C एक आपकी वास्तविक संख्या निकल कर आएगी, तो या तो संख्या जीरो से बड़ी हो सकती है या फिर आपकी संख्या जीरो के बराबर हो सकती है, या ये संख्या आपकी जीरो से कम हो सकती है। ये तीन केस हमारे सामने निकल के आएंगे। क्या आएंगे, जो आपका d होगा डिस्क्रिमिनेंट, या तो वो जीरो से बड़ा होगा, या वो जीरो के बराबर होगा, या वो जीरो से कम होगा। अगर b square minus four A C आपका जीरो से बड़ा है, मतलब आपके डिस्क्रिमिनेंट जो है वो कोई ना कोई आपकी धनात्मक वास्तविक संख्या है, तो जब आप इसके अंदर इसका मान रखोगे तो x बराबर माइनस बी प्लस माइनस किसी भी धनात्मक संख्या का वर्गमूल भी एक धनात्मक संख्या आता है, तो यहाँ पर आपको एक संख्या मिल जाएगी और नीचे आपको टू ए मिल जाएगा। ठीक है, कोई भी संख्या मिलेगी वो आपके डिस्क्रिमिनेंट के ऊपर निर्भर करेगी। अब देखो ये माइनस बी है, ये प्लस माइनस है, यहाँ पे कोई एक नंबर लिखा हुआ है, तो एक मान तो आपको प्लस की वजह से मिलेगा, एक मान आपको माइनस की वजह से मिलेगा। एक मान जो आपके फॉर्मूले में प्लस लिखा हुआ है इसकी वजह से आपको मिलेगा, एक मान आपको जो फॉर्मूले में माइनस लिखा हुआ है इसकी वजह से मिलेगा। मतलब जब b square minus four A C का मान जीरो से बड़ा होगा तब आपको दो भिन्न वास्तविक मूल प्राप्त होंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक संख्या आपको प्राप्त हो जाएगी, प्लस माइनस की वजह से आपको दो अलग अलग मान मिल जाएंगे। तो क्या हुआ, जब b square minus four A C zero से बड़ा है तो आपको दो भिन्न वास्तविक मूल प्राप्त होंगे। दो भिन्न वास्तविक मूल प्राप्त होंगे।
क्लियर? जब मेरा b square minus four A C zero से बड़ा होगा तो आपको दो वास्तविक भिन्न मूल प्राप्त होंगे। अब यहीं पर देखो, अगर मेरा b square minus four A C zero चला गया, अगर मेरा b square minus four A C zero चला गया तो मुझे क्या मिलेगा? अगर मेरा b square minus four A C मतलब मेरा डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू अगर जीरो है तो वर्गमूल के अंदर की संख्या जीरो आ जाएगी, तो आपको मान यहाँ पर जीरो मिलेगा। अब प्लस माइनस का इम्पैक्ट पड़ना आपका बंद हो जाएगा। मतलब क्या होगा, समीकरण के मूल तो दो ही होंगे पर दोनों मूल समान होंगे। तो क्या मिलेगा आपको? दो वास्तविक समान मूल प्राप्त होंगे। ठीक है, जैसे ही आपका डी जीरो चला गया, इस प्लस माइनस के बाद की संख्या आपकी जीरो हो जाएगी, तो प्लस माइनस का इम्पैक्ट पड़ना आपका बंद हो जाएगा। तो मूल तो दो ही रहेंगे पर दोनों मूल आपके समान हो जाएंगे और उसका मान आएगा माइनस का बी बटा टू ए। अब देखो थर्ड केस, थर्ड केस है कि जब मेरा b square minus four A C एक ऋणात्मक संख्या हो गया, जब मेरा b square minus four A C एक ऋणात्मक संख्या हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, वर्गमूल के अंदर एक ऋणात्मक संख्या आ चुकी है। और ये बात हम जानते हैं कि वर्गमूल के अंदर ऋणात्मक संख्या कभी भी परिभाषित नहीं होती। जब आपकी ये वाली टर्म परिभाषित नहीं होगी तो पूरा की पूरी टर्म परिभाषित नहीं होगी, मतलब x का कोई वास्तविक मान विद्यमान नहीं होगा, कोई वास्तविक मूल विद्यमान नहीं होगा। ठीक है, तो आपके पास तीन कंडीशन है। कंडीशन नंबर वन, जब b square minus four A C आपका जीरो से बड़ा है, मतलब आपके दो वास्तविक मूल है। कंडीशन नंबर टू, जब b square minus four A C zero के बराबर है, मतलब आपके पास दोनों समान वास्तविक मूल हैं। यहाँ पर दो भिन्न वास्तविक मूल हैं, यहाँ पर दोनों समान वास्तविक मूल हैं। और अगर b square minus four A C आपका ऋणात्मक हो गया तो समीकरण का कोई हल विद्यमान नहीं होगा। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक?
ये तो था इसका बीजगणितीय रूप। अगर इसी को आप ज्योमेट्रिकली समझने जाओगे, वैसे इस वाले चैप्टर में आपके है नहीं, बहुपद वाले चैप्टर में थोड़ा सा आपको दिया हुआ था, अब हम उसको वापस से एक बार डिस्कस करते हैं, आपको बेटर समझ में आएगा। ये तो बात हो गई कि सर आपके दो भिन्न मूल हो गए, ये बात हो गई बराबर, दोनों के दोनों मूल आपके बराबर हो गए। थर्ड वाला पॉइंट हो गया कि कोई भी हल उसका विद्यमान नहीं होगा। पर इसका अगर ज्यामितीय अर्थ आप समझना चाहोगे, ज्यामितीय अर्थ किस तरह से समझोगे, पहले तो आप ये देखो कि ये जो समीकरण आपका होता है द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो, इसका जो ग्राफ होता है वो एक परवलय हमको मिलता है। इसका ग्राफ क्या होता है, एक परवलय होता है। नाम से डरने की आपको कोई जरूरत नहीं है, बहुपद में नाम आ चुका है वैसे पैराबोला करके। इसका ग्राफ परवलय होता है। परवलय कैसा होता है, कुछ इस तरह के ग्राफ को हम परवलय बोलते हैं, ठीक है, जिसका मुंह या तो ऊपर की तरफ खुला हुआ होगा या नीचे की तरफ खुला हुआ होगा। ऐसा और ऐसा भी होता है, पर ये अपने काम का नहीं है। परवलय का ग्राफ कैसा होता है, इस तरह का ग्राफ बनेगा, या तो उसका मुंह ऊपर की तरफ खुला होगा या उसका मुंह नीचे की तरफ खुला होगा। और ये ऊपर और नीचे कब होगा, यह होगा जब आपका a जीरो से बड़ा हो, और मुंह नीचे की तरफ कब जाएगा, जब a का मान जीरो से छोटा हो, ठीक है। मतलब क्या हुआ कि अगर आपका x, x स्क्वायर का जो गुणांक है, x स्क्वायर का जो गुणांक है वो अगर धनात्मक है तो हमें धनात्मक संख्याएं प्राप्त होंगी, तो हमारा ग्राफ कुछ ऊपर की तरह इस तरह से चला जाएगा, ठीक है। अगर x स्क्वायर का गुणांक एक धनात्मक संख्या है तो हमें इस क्या कहते हैं द्विघात समीकरण से धनात्मक संख्या ही प्राप्त होंगी, इसका ग्राफ कुछ ऊपर की तरह इस तरह से बढ़ता हुआ चला जाएगा। अगर मेरा एक्स स्क्वायर का गुणांक ऋणात्मक है तो हमें ऋणात्मक संख्याएं प्राप्त होंगी और हमारा ग्राफ कुछ इस तरह से नीचे की तरफ चला जाएगा, यदि a का मान मेरा जीरो से छोटा है, ठीक है। बस इतना सा आपको याद रखना है कि द्विघात समीकरण का जो ग्राफ है वो कुछ इस तरह का बना होता है, ऊपर की तरफ मुंह या नीचे की तरफ मुंह, और इस ग्राफ को हम बोलते हैं परवलय पैराबोला। करेक्ट। एक चीज हमने और समझी थी, एक चीज हमने बहुपद में समझी थी कि बहुपद के जो शून्यक होते हैं, आप याद करोगे तो आपकी प्रश्नावली पहली प्रश्नावली थी बहुपद वाले की, बहुपद के जो शून्यक हैं उनका ज्यामितीय अर्थ हमने कुछ इस तरह से समझा था कि बहुपद के शून्यक का मतलब है कि इस बहुपद का ग्राफ जितनी बार x अक्ष को काटता है, किसी भी बहुपद का ग्राफ जितनी बार x अक्ष को काटता है उतने ही उसके शून्यक विद्यमान होते हैं। यही हमने पढ़ा था, एक बार याद कर लो। बहुपद के शून्यक का मतलब ये था कि उस बहुपद का जो ग्राफ है वो जितनी बार x अक्ष को काटेगा वो सारे के सारे उसके शून्यक होंगे। मतलब एक तो इसका यह शून्यक है, एक वाला पॉइंट इसका यह शून्यक होगा। सेकंड वाले केस में एक शून्यक यहाँ मिलेगा, दो, तीन, चार, पाँच मिलेंगे, इसमें केवल एक शून्यक मिलेगा। और शून्यक और आपका समीकरण में कोई अंतर नहीं है, यहाँ पर बराबर ज़ीरो नहीं होता, समीकरण में बराबर ज़ीरो हो जाता है। तो क्या हुआ, हम इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि किसी समीकरण के मूल का मतलब ये हुआ कि उस समीकरण का ग्राफ जहां जहां पर एक्स अक्ष को काटेगा वो वो उसके मूल होंगे। करेक्ट? बहुपद में हमने क्या पढ़ा था, बहुपद का ग्राफ जब जब एक्स अक्ष को काटेगा वो वो उसके शून्यक होंगे। सेम चीज अगर आप समीकरण पे लगा दोगे तो किसी द्विघात समीकरण या बाकी भी समीकरण, किसी द्विघात समीकरण का ग्राफ जितनी बार एक्स अक्ष को काटेगा उतने ही उसके हल विद्यमान होंगे। करेक्ट? अब दो चीजें हम देख चुके हैं। कंसेप्ट नंबर वन क्या था हमारा कि b square minus four A C zero से बड़ा है, दो हल मिलेंगे। B square minus four A C zero के बराबर है, दो हल तो मिलेंगे पर दोनों बराबर होंगे। और अगर b square minus four A C मेरा जीरो से छोटा है तो कोई भी हल विद्यमान नहीं होगा। ये क्या है, जब मेरा b square minus four A C जो है वो जीरो से बड़ा है तो क्या मिलता है मुझे, दो भिन्न हल मिलते हैं, दो भिन्न वास्तविक हल मुझे मिलेंगे। अगर मेरा b square minus four A C जो है वो जीरो के बराबर है तो दो समान वास्तविक हल मिलेंगे। और अगर मेरा b square minus four A C जो है वो जीरो से छोटा है तो कोई हल विद्यमान नहीं होगा। ठीक है, इसी को मैं ज्यामितीय रूप से समझना चाह रहा हूं कि अगर मेरा b square minus four A C zero से बड़ा है तो दो हल विद्यमान होंगे। दो हल का मतलब क्या होगा कि जो द्विघात समीकरण है उसका ग्राफ एक्स अक्ष को दो बार काटना चाहिए। वापस से समझो, जब b square minus four A C zero से बड़ा है मतलब उसके दो हल विद्यमान होंगे। दो हल का मतलब ये हुआ कि उस द्विघात समीकरण का जो ग्राफ बनेगा वो ग्राफ एक्स अक्ष को दो बार काटना चाहिए। और ऐसा कब हो सकता है? ऐसा तब हो सकता है जब या तो मेरा एक ग्राफ उसको यूं काट देगा या क्या होगा, आपका पैराबोला अगर नीचे की तरफ होगा तो यूं काट देगा। करेक्ट?
या तो मेरा पैराबोला ऊपर की तरफ अगर उसका मुंह होगा परवलय का तो वो इस तरह से बनेगा, इन दो पॉइंट पे उसको काट देगा, दो अलग अलग हल हो गए। और अगर नीचे की तरफ मुंह हुआ तो भी वो दो दो पॉइंट पे काटेगा और उसके दोनों अलग अलग हल हो जाएंगे। कुछ इस तरह का होगा, वो यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। ग्राफ कैसे बनेगा उससे हमारा लेना देना नहीं है, पर इस केस में इसका ग्राफ दो अलग अलग बिंदुओं पर काटेगा। केस नंबर टू क्या बोलता है? केस नंबर टू बोलता है दोनों हल समान होंगे। दोनों हल समान मतलब जो ग्राफ है वो केवल एक ही बिंदु पर काटना चाहिए। जो ग्राफ है वो केवल एक ही बिंदु पर काटना चाहिए, तभी आपके हल समान हो सकते हैं। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में जो मेरा पैराबोला बनेगा वो कुछ इस तरह का बनेगा, वो इसको टच करके निकल जाएगा। समझे नहीं समझे? इसमें इस परवलय का जो पेंदा था वो क्रॉस करेगा, इसमें इसका ऊपर की तरफ इसका नीचे वाला पोर्शन आ जाएगा, पर यहाँ पर एक्स अक्ष को सिर्फ ये एक जगह टच करके निकल जाएगा, तभी उसका एक हल विद्यमान हो सकता है। या या अगर उसका मुंह नीचे की तरफ है, मतलब एक्स स्क्वायर का गुणांक अगर ऋणात्मक है, तब वो ये सिचुएशन बनेगी, या तो ऊपर की तरफ टच करके निकल जाएगा या यूं टच करके निकल जाएगा, तब इसका एक हल विद्यमान होगा। वो कौन सा हल होगा? ये वाला और ये वाला। यहाँ पर दो हल होंगे, एक तो ये हल, एक ये हल, एक ये मूल, एक ये मूल। बात समझ में आ गई? केस नंबर थर्ड देखो। केस नंबर थर्ड बोलता है कोई हल विद्यमान है ही नहीं, मतलब मेरा जो परवलय का ग्राफ है वो एक्स अक्ष को काट ही नहीं सकता। वो नहीं काटेगा तो क्या सिचुएशन मेरे सामने आएगी? वो कुछ इस तरह की आएगी, या तो परवलय मेरा ऊपर के ऊपर ही चला जाएगा, या फिर क्या होगा, या फिर जो मेरा पैराबोला है वो नीचे के नीचे ही चला जाएगा। समझ गए मेरी बात को? यहाँ पर एक्स अक्ष को ये दो बार काटेगा, दो हल मिलेंगे। यहाँ पर एक्स अक्ष को सिर्फ टच करेगा, एक हल मिलेगा। यहाँ पर एक्स अक्ष को टच करेगा ही नहीं, आपको एक भी हल नहीं मिलेगा। तो ये मेरा इसका ज्यामितीय निरूपण था, ये आपका बीजगणित निरूपण है। आपकी इस प्रश्नावली के लिए ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन जो है वो जरूरी नहीं है, पर बहुपद वाला जो चैप्टर था उसके अंदर दिया हुआ था और वहाँ पर हो सकता है आपको समझने में थोड़ी सी तकलीफ आई हो, आप उतने बेहतर से समझ नहीं पाए हो क्योंकि तब तक हमने डिस्क्रिमिनेंट को नहीं पढ़ा था। यहाँ पर आप उसको विजुलाइज कर सकते हो। दो हल मतलब ग्राफ दो बार काटना चाहिए, समान हल मतलब ग्राफ उसको सिर्फ टच करके निकल जाएगा, और कोई हल नहीं मतलब या तो वो एक्स अक्ष के ऊपर बन जाएगा पूरा का पूरा ही, या फिर एक्स अक्ष के पूरा का पूरा ही नीचे बन जाएगा। ठीक है, तो फिर आज की क्लास में इतना ही। अगली क्लास जो होगी अपनी उसमें हम आपकी प्रश्नावली 4.4 को सॉल्व करेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।